हेलो फ्रेंड, कैसे आप लोग? और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे trademark objection के ऊपर कि ट्रेडमार्क जब भी आप फाइल करते हैं तो उसमें जब ऑब्जेक्शन आता है तो उसमें आपको किस किस चीज़ का ध्यान रखना है जिसके बेसिस पे आपके trademark objection आए ना, और अगर आ भी जाता है तो उसके बाद क्या स्टेप होता है और उस स्टेप में आपको क्या क्या चीज़ का ध्यान रखना है जिसके बेस पे आपका ट्रेडमार्क नॉर्मल वहाँ से ऑब्जेक्शन से आपका एक्सेप्ट हो जाए। अगर एक्सेप्ट नहीं होता तो उसके बाद भी हम क्या क्या process होता है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला हमारा जो पॉइंट होगा What is trademark objection, फिर हम डिस्कस करेंगे common reason for trademark objection, फिर डिपार्टमेंट इशू क्यों करता है trademark objection का, और उसके बाद common reason of trademark objection आ गया आपके बाद procedure to file trademark objection की क्या क्या प्रोसीजर होता है, बेनिफिट्स क्या होते हैं trademark objection reply file के, क्योंकि बहुत सारे क्लाइंट ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि सर अब हमें आगे process नहीं करना, और Fees क्या लगती है trademark objection के ऊपर। तो ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला आता है trademark objection. देखिए, trademark objection एक टाइप से डिपार्टमेंट की तरफ से जो ऑब्जेक्शन आता है वो एक फॉर्मली एक रिफ्यूजल टाइप्स का होता है कि मतलब आपको डिपार्टमेंट बोलता है कि आपको क्यों मिलना चाहिए, आपको ये रिजेक्ट हम क्यों करें, इसके रिगार्डिंग आपको एक इसमें प्रॉपर रिप्लाई देना होता है जिसके बेस पे डिपार्टमेंट इसको एक्सेप्ट कर दे। तो एक टाइप से ये रिजेक्शन होता है डिपार्टमेंट की तरफ से, बट अगर आप उसमें प्रॉपर रिप्लाई करते हैं तो डिपार्टमेंट आपको ट्रेडमार्क को एक्सेप्ट कर देगा। अगर एक्सेप्ट नहीं होता तो उसमें hearing के बेस पे एक्सेप्ट हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें होता है, तो ये डिपार्टमेंट इसलिए इसको करता है। नेक्स्ट आ जाता है common reason for trademark objection. तो देखिए, कभी भी आप एक ट्रेडमार्क अप्लाई करते हैं तो उसमें आपको ध्यान रखना होता है कि आपका जो नेम है वो सिमिलर नहीं होना चाहिए या सेम नहीं होना चाहिए कभी भी आप एक ट्रेडमार्क अप्लाई करते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है, जैसे केफ स्टार और कैफे स्टार। जैसे इसमें बोलने में सब कुछ सेम है, सिर्फ एक लेटर का डिफरेंस है, जैसे के है और इसमें सी है, तो बोलने में भी सेम आता है। तो इस टाइप से कभी भी आप ट्रेडमार्क अप्लाई करेंगे तो उसमें चांसेस हंड्रेड परसेंट हो जाता है कि आपके में ऑब्जेक्शन आएगा ही आएगा। तो इस चीज़ से बचने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कभी भी सिमिलर ट्रेडमार्क अप्लाई ना करें। सेकेंड आ जाता है जेनरिक टर्म्स, जैसे कि आपका जूस का काम है और आप दिख रहे हैं फ्रेश जूस, आप ये अप्लाई करेंगे ट्रेडमार्क के लिए तो ये भी आपका ऑब्जेक्शन में आएगा ही आएगा। थर्ड आ जाता है लैक ऑफ डिस्टिंक्टनेस, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए जैसे आप कोई भी चीज़ डिलीवरी का सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो और आप लिख रहे हैं फास्ट या बेस्ट, तो इस टाइप से भी trademark objection डिपार्टमेंट अलाउ नहीं करता है। नेक्स्ट आता है इनकरेक्ट क्लासिफिकेशन, जैसे आपने किसी और क्लास में ट्रेडमार्क अप्लाई करना था और आपने अप्लाई किसी और क्लास में कर दिया, तो इस बेसिस पे भी आपका trademark objection आ जाएगा। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। नेक्स्ट आ जाता है why does department issue trademark objection. तो जो डिपार्टमेंट इशू करता है trademark objection का वो इसलिए होता है क्योंकि किसी से सिमिलर होता है या सेम होता है, इस बेस पे डिपार्टमेंट ऑब्जेक्शन करता है। अब process क्या है, अगर कोई trademark objection आया था तो उसका रिप्लाई फाइल करने का है। तो देखिए, एक सबसे फर्स्ट चीज़ होता है जो एग्जामिनेशन रिपोर्ट आता है डिपार्टमेंट की तरफ से, उसको प्रॉपर रीड करना होता है कि उसमें एग्जामिनेशन में आया क्या है। सेकंड होता है उसका प्रॉपर रिप्लाई फाइल करना होता है। तो रिप्लाई फाइल करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है जो ड्राफ्ट होता है, ड्राफ्ट प्रॉपर आपको पहले चेक करना होता है कि ड्राफ्ट में हमने प्रॉपर उसके अलावा एविडेंस आपको उसका जस्टिफिकेशन और लीगल प्रोसीजर, ये सारी चीज़ सपोर्टिंग के साथ हम उसमें फाइल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है उसके बाद हमें उसको सबमिट करना होता है। सबमिट करने के बाद अगर डिपार्टमेंट उसको एक्सेप्ट कर देता है तो आपका बेस्ट है, अगर एक्सेप्ट नहीं करता है तो उसमें आपको वेट करना पड़ता है hearing के लिए, और hearing आने में थोड़ा सा अभी के टाइम में 2024 में टाइम लग रहा है, और जो टाइम पीरियड है वो सिक्स मंथ से वन ईयर्स तक का जा रहा है एक अप्रॉक्स। उसके बाद अगर hearing आ जाता है तो ठीक है, नहीं तो आपका hearing क्या एक्सेप्ट हो जाता है तो उसका तो पब्लिकेशन के लिए चला जाता है, और पब्लिकेशन जनरली होता है वो फोर मंथ्स के लिए होता है। फोर मंथ्स के बाद अगर आपका कोई अपोज नहीं होता है तो ट्रेडमार्क आपका रजिस्टर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट आता है time period for trademark objection. देखिए trademark objection reply file करने के बाद आपको अप्रॉक्स जो टाइम पीरियड लगता है, कभी-कभी डिपार्टमेंट अगर फास्ट Process कर रहा है तो टू से फोर डेज में भी हो जाता है, नहीं तो अप्रॉक्स जो एक टाइम है टू से सिक्स मंथ्स का टाइम है, इतना टाइम एक अप्रॉक्स लग जाता है जब trademark objection आता है तो उसके REPLY फाइल करने के लिए। अब बेनिफिट्स क्या है, बेनिफिट्स भी होते हैं ट्रेडमार्क REPLY फाइल करने के। फर्स्ट है preventive avoided of the trademark application. अगर आपने एक नॉमिनल कॉस्ट देके अगर आपने REPLY फाइल कर लिया है तो उसके बाद आपका अवॉइडेड होने से ट्रेडमार्क आपका बच जाता है। नेक्स्ट होता है क्लैरिफाई ऑफ ट्रेडमार्क यूनिकनेस। आप उसमें एक क्लैरिफाई दे देते हैं कि हमारा यूनिक है। स्पीड ऑफ रजिस्ट्रेशन Process, क्योंकि आप जितना लेट करेंगे अवॉइडेड नहीं होता। अगर आपने एक साल लेट कर दिया REPLY फाइल करने के लिए तो कुछ केसेस में आपका क्या हो जाता है, उस केसेस में आपको भी दिक्कत आती है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है प्रोटेक्ट ब्रांड आइडेंटिटी, फिर आ जाता है अवॉइड पब्लिक ऑपोजिशन और इस्टेब्लिशमेंट लीगल राइट्स, तो ये सारी चीज़ें याद आती है। फिर आ जाता है secure legal rights, avoid delay in registration, opposition clarify. अब आ जाती है बात फीस की, तो फीस में क्या होता है, फाइलिंग फीस होती है, देयर इज नो, अब इसमें सके फर्स्ट चीज़ है कि इसमें गवर्नमेंट फीस कुछ भी नहीं होता, बट प्रोफेशनल फीस होता है। कभी भी REPLY फाइल करते हैं तो उसमें एक जो भी आपका अटॉर्नी फाइल करेगा वो आपसे एक नॉमिनल चार्जेस लेगा, ठीक है। उसके बाद आता है प्रोफेशनल फीस कितनी होती है, तो देखिए डिपेंड करता है कि आपके में किस टाइप का ऑब्जेक्शन आया है, अगर कोई टी एम एम आया है या कुछ और आया तो सारी चीज़ें इसमें करना होता है। तो एक अप्रॉक्स आप नॉमिनल स्टार्टिंग जो होती है प्रोफेशनल फीस वन थाउजेंड से लेकर फाइव थाउजेंड तक केस टू केस डिपेंड करता है एक अप्रॉक्स आपका। फिर आ जाता है इसमें हम लास्ट अब डिस्कस करेंगे कंक्लूजन की कंक्लूजन क्या है। तो देखिए फर्स्ट चीज़ हो जाता है कि आपको टाइमली REPLY फाइल करना होता है। अगर आप REPLY लेट फाइल कर रहे हैं तो आपका ट्रेडमार्क ऐसा हो सकता है कि अवॉइडेड हो सकता है। सेकंड आ जाता है आपको कि एक्सपर्ट असिस्टेंट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपने एक छोटा सा अमाउंट के चक्कर में अगर आपने अपना REPLY फाइल प्रॉपर नहीं किया है तो ये हो जाएगा कि आपका hearing जा सकता है, और hearing के बाद आपको hearing आने में टाइम लगता है, तो टाइम लगने के बाद ऐसा भी हो सकता है कि आपको मिस हो जाए hearing, तो आपके लिए दिक्कत आ जाएगी। नेक्स्ट आ जाता है सिक्योर ब्रांड। आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने REPLY फाइल किया तो आपका ब्रांड सिक्योर हो जाएगा। वो वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। थैंक यू एंड धन्यवाद।